नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है Apka Dost चैनल पर। हर कदम आपके साथ एक नई सोच के साथ। कर्मचारियों के लिए ताजा खबर आ रही है। कर्मचारियों से वचन निभाने के लिए सीएम हुए चिंतित। वचन पत्र में अड़सठ मांगों का पूरा विवरण लेंगे सीएम। अड़सठ मांगों का समाधान करने का वचन दिया था। सबसे बड़ी चिंता लिपिकों की वेतन विसंगति और संविदा कर्मचारियों का नियमितीकरण। पूरी खबर क्या है, आइए जानते हैं इस वीडियो में। वीडियो को एकदम लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए देख लेते हैं, लेट्स गो. मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव की नज़दीकी को देखते हुए सरकार चिंतित मुद्रा में दिख रही है। इसकी बड़ी वजह है कि मौजूदा मुख्यमंत्री कमलनाथ ने चुनाव के पूर्व वचन पत्र में जो बातें कही थी उनका समय से पालन करना बड़ी चुनौती है। मुख्यमंत्री चाहते हैं कि आर्थिक नहीं तो अनार्थिक मांगें लोकसभा के पहले ही पूर्ण हो जाए। बता दें कि विभिन्न संवर्गों की अड़सठ मांगों का समाधान करने का वचन दिया था। सबसे बड़ी चिंता लिपिकों की वेतन विसंगति, संविदा कर्मचारियों का नियमितीकरण और निष्कासित प्रेरकों एवं अन्य सेवकों की सेवा बहाली करना है। बता दें कि लिपिकों को प्रशासनिक तंत्र की एक प्रकार से रीढ़ माना जाता है। मुख्यमंत्री भी यह भली भांति जानते हैं कि अगर बाबू कमजोर हुआ तो इनका सीधा असर सरकारी योजनाओं की क्रियान्वयन पर पड़ेगा। मंत्रालय से लेकर ब्लॉक स्तर पर बाबू योजना बनाने के साथ इसका क्रियान्वयन करता है। इसका पात्र हितग्राही को लाभ पहुंचाने में भी सरकार के इस अंग का विशेष योगदान रहता है। सीएम चाहते हैं कि बाबुओं की वेतन विसंगति और ग्रेड पे की जो त्रुटियाँ हैं चुनाव के पूर्व वह संशोधित हो जाएँ। हाल ही में लिपिकों ने अपनी पीड़ा भी बताई थी। प्रदेश के विकास में इस वर्ग का बड़ा योगदान रहता चला आया है। फिर भी अपेक्षा हो रही है कि यह बात मुख्यमंत्री के गृह जिले छिंदवाड़ा का था। यह सीएम ने भरोसा दिलाया था कि लिपिक चिंता न करें, वह जानते हैं कि लिपिकों के बगैर हमारी विकास की संभावनाएँ अधूरी हैं। सत्र के बाद बन जाएगी नई नीति। जानकारी है कि विधानसभा चुनाव के बाद सरकार वचन पत्र में उल्लेखित मांगों के निर्धारण हेतु जो नीति तैयार करने जा रही है, उसके लिए होने वाली बैठक में लिपिकों की मांग प्रमुखता से रहेगी। संभवतः यह मांग नीति का आंतरिक पहलू नहीं होगा, इसके आदेश जल्द जारी हो सकते हैं। सरकार द्वारा गठित कमेटी का भी कहना है कि नीति संविदा और प्रेरक सहित अन्य कर्मचारियों के लिए जरूरी है जिनका नियमितीकरण किया जाना है। पदोन्नति, वेतनमान, ग्रेड पे संशोधन जैसी मांगों की नीति के दायरे में जो लाना आवश्यक नहीं है। बताया जा रहा है कि 21 फरवरी को विधानसभा सत्र का समाप्त हो रहा। अगले ही दिन 22 फरवरी को मुख्यमंत्री द्वारा गठित कमेटी में जिन तीन मंत्रियों को रखा गया है उनकी बैठक हो रही है। इससे बैठक की अध्यक्षता भी स्वयं सीएम कर रहे हैं। सरकार का मानना है कि आचार संहिता लगने के पूर्व जितनी भी अनार्थिक मांगे हैं उनके आदेश जारी हो जाएंगे। सिर्फ वित्तीय भार वाली मांगें लोकसभा चुनाव के बाद पूरी करने पर विचार होगा। बता दें कि संभवतः मार्च के पहले या दूसरे सप्ताह में आचार संहिता लग सकती है। इस कारण मुख्यमंत्री भी चिंतित हैं कि हमने कर्मचारियों से जो वादे किए हैं उनमें से कुछ तो पूरे हो, ताकि सरकार का के प्रति शासकीय सेवकों का भरोसा कायम रहे। तो साथियों, आपको ये खबर कैसी लगी, आप अपनी राय अपने विचार कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलिए। और दोस्तों, आपसे अनुरोध है, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। इसी प्रकार की खबर पाने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ। आपका दिन शुभ हो।